Hi friends, welcome to my channel cooking with Manisha. Friends, आज मैं vegetarian मैक्सिकन fajita बनाने जा रही हूँ। आपको मेरा ये रेसिपी वीडियो पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन दबाना, जिससे मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। Fajita बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये सब वेजिटेबल्स लिए हैं। ग्रीन पेपर, थोड़ी सी green chilli, onions, carrots, avocado, potato, lemon, green onion, broccoli. मैंने यहाँ पे ऑलिव ऑयल यूज़ किया है वेजिटेबल ग्रिल करने के लिए। एक टेबलस्पून ऑलिव ऑयल। गैस की फ्लेम हमें लो मीडियम पर रखना है। थोड़े से छोटे कटे हुए आलू। अब गाजर को ऐड करना है। गाजर और आलू को थोड़ा थोड़ा हम रोस्ट कर लेंगे। तीन से चार मिनट हम थोड़ा सा भून लेंगे और बाउल में निकाल लेना है। इस तरह हमें थोड़ा सा भून लेना है जिससे क्रिस्पी रहे। अब उसी पैन में हम ग्रीन चिली और गार्लिक को ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे एक टीस्पून जितना और ऑलिव ऑयल यूज़ किया है जिससे वेजिटेबल्स ड्राई ना हो जाए। अब उसमें मैंने ब्रोकली की जो पीछे की डंडियाँ थी वो भी मैंने काट कर डाल दी है। थोड़ी सी लंबी कटी हुई प्याज। गैस को हमें लो मीडियम फ्लेम पर रखना है जिससे वेजिटेबल जल ना जाए और ज़्यादा गल भी ना जाए। अब उसमें ब्रोकली ऐड करना है, ग्रीन पेपर ऐड करना है। मैंने यहाँ पे थोड़े लंबे लंबे कट किए हैं। थोड़ी सी स्प्रिंग ऑनियन, हरी प्याज। अब अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करना है, हाफ टी स्पून जितना। स्वाद अनुसार नमक। मैंने यहाँ पे पिंक सॉल्ट यूज़ किया है। ताहीन, ये मैक्सिकन मसाला पाउडर आता है। वेजिटेबल्स को हम एक दो मिनट और रोस्ट कर लेंगे।
मैंने यहाँ पे आधा नींबू निचोड़ दिया है। फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन दबाना, जिससे मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। थोड़ी सी बची हुई ग्रीन ऑनियन थी वो भी ऐड कर दी है। अब उसमें आलू और कैरेट्स को हमने भून कर साइड पर रखा था वो ऐड कर देना है। थोड़ा सा टमाटर बड़ा कटा हुआ। देखा दोस्तों, ये कितनी हेल्दी रेसिपी है। लास्ट में हम इसमें आवकाडो ऐड करेंगे क्योंकि वो ऑलरेडी सॉफ्ट होता है। अब ये हमारा vegetarian fajita बनकर तैयार हो गया है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया से हम गार्निश करेंगे। अब ये हमारा सुपर हेल्दी और डेलिशियस fajita बनकर तैयार हो गया है। उसे गर्मा गर्म ही सर्व कर लेना है। मैंने ये हंड्रेड परसेंट vegetarian fajita की रेसिपी शेयर की है। जो मीट लवर्स है वो अपना मन चाहा मीट भी ऐड कर सकते हो। आप ऐसे ही fajita को खा सकते हो। और मिनी tortillas मैंने यहाँ पे थोड़ी सी सेक ली है, उसमें भी मैंने स्टफिंग करके सर्व किया है। ये मिनी कॉर्न tortillas है। आप वेजिटेबल fajita में ब्लैक beans या रेगुलर beans भी ऐड कर सकते हो। ये मैंने मिनी कॉर्न tortillas में fajita की स्टफिंग ऐड की है। इसी तरह हम सोप्ता को भी बनाएंगे। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये vegan fajita recipe video पसंद आया हो तो मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। मेरे वीडियोस को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर करना मत भूलिए और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन दबाना, जिससे मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। आप मेरे वीडियोस को मेरे दूसरे सोशल मीडिया में देख सकते हो। Thanks for watching.